Data structure and algorithm के कोर्स के प्लेलिस्ट में आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं bubble sort algorithm के बारे में। सो, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। So let's start video. So friend, अगर बात करें bubble sort algorithm की, bubble sort algorithm क्या होता है, तो सबसे पहले bubble sort के बारे में जानते हैं कि bubble sort क्या होता है। Bubble sort is a sorting algorithm that compare two adjacent element and swap them until they are not allowed the intended order. तो क्या कर रहा है कि bubble sort एक sorting algorithm है। sorting algorithm का मतलब है कि जब कोई भी नंबर इधर उधर दे रखा हो तो उसको सॉर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, bubble sort का यूज करते हैं। bubble sort क्या करता है कि दो नंबर्स को कंपेयर करता है और उनमें आपस में क्या कर देता है, स्वैप करता है। और जब तक ये ऐसा तब तक करता रहता है कि जब तक नंबर क्या हो जाए, सॉर्ट न हो जाए। अब bubble sort के बारे में कुछ और जानते हैं। bubble sort होता क्या है कि जैसे just like the movement of air bubbles, air bubbles in the water and rise up to the surface, each element of the array move move to in the, uh, move to the end in each iteration, therefore is called the bubble sort. मतलब bubble sort के बारे में अगर बात करें तो bubble sort जैसे पानी के बुलबुले होते हैं, आपने कभी उबलते हुए देखे होंगे पानी के बुलबुले, तो वो क्या होते हैं कि पहले ऊपर आते हैं, फिर क्या हो जाते हैं, फूट जाते हैं, फिर दूसरे आ जाते हैं, फिर तीसरे आते हैं। तो ऐसे ये प्रक्रिया तब तक चलती रहती है कि जब तक कि सारे क्या होते हैं कि मूव अपने सरफेस में जाके बैठ नहीं जाते हैं, ये प्रक्रिया तब तक चलती रहती है। तो उसी तरह bubble sort में क्या होता है कि जब एलिमेंट को हमें सॉर्ट करना होता है, किसी भी एलिमेंट को जब हमें सॉर्ट करना होता है तो bubble sort algorithm को जो हम परफॉर्म करते हैं तो इसमें क्या होता है कि दो नंबर्स को ये कंपेयर करता है, जो छोटा वाला नंबर होता है उसको लेफ्ट में और बड़े वाले को राइट में, इन दोनों को आपस में क्या कर देता है, स्वैप कर देता है। तो आगे अगर हम बात करें कि वर्किंग ऑफ bubble sort की ये वर्क किस तरह से करता है, ठीक है, तो bubble sort की वर्किंग के बारे में बात करें, suppose we are trying to sort the element in ascending order, तो क्या होता है कि जब कोई भी एलिमेंट हमें दिए रखे होते हैं तो हम उनको क्या करते हैं, सबसे पहले हमें मान लो कि करना क्या है कि उनको असेंडिंग ऑर्डर में हमको रखना है। तो असेंडिंग ऑर्डर में रखने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले उससे पहले हम बात कर लें कि आखिर हमें जरूरत क्यों पड़ती है भैया। जरूरत इसलिए पड़ती है, अगर आपको दे दिया जाए कि वन से फिफ्टी तक के नंबर लिखे हैं और उनमें क्या किया जाएगा, क्रम अदला बदली। अदला बदली का मतलब है कि, कि वन ला मान लो फिफ्टी के प्लेस पे आया, फिफ्टी क्या है, वन के प्लेस पे आया, ट्वेंटी कहीं और है, थर्टी कहीं और, मतलब एक क्रम से नहीं है कि वन से लेके फिफ्टी तक जैसे हम काउंट करते हैं, क्रम से नहीं है। तो क्या होता है कि अगर कोई हमें कह दे कि नहीं भैया अब हमको तुम क्या करो थर्टी खोज के दो, तो थर्टी को जब हम खोजने जाएंगे तो हमें बहुत टाइम लगेगा। बहुत टाइम लगने का मतलब है कि हमें हर एक नंबर को चेक करना पड़ेगा क्या वो थर्टी है, तो हमें क्या पर टाइम ज़्यादा लगेगा। उस टाइम से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि sorting algorithm को परफॉर्म करते हैं। sorting algorithm क्या करता है, नंबर को सॉर्ट कर देता है असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में, जिससे हमें पता चल जाता है कि ये नंबर इसके बाद होगा। अब जैसे अब हमें कह दिया जाए थर्टी को फाइंड आउट करें, वन से फिफ्टी तक की काउंट यानी गिनती लिखी है, तो हम जानते हैं कि 29 के बाद 30 आता है, तो हम डायरेक्ट जाएंगे 29 के पास, उसके जस्ट बगल वाला एलिमेंट हमारा क्या होगा 30। तो हम क्या करेंगे, तुरंत फाइंड आउट कर लेंगे। लेकिन जब एलिमेंट क्या होते हैं कि वो एक सीक्वेंस में नहीं होते हैं, तो उनको हमें सॉर्ट करने के लिए तमाम तरह के ऑपरेशन को परफॉर्म करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में हम अभी देखेंगे bubble sort के बारे में, आगे और भी बहुत सारे सॉर्ट हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि अगर मान लेते हैं हम कि हम क्या करना है कि जो भी नंबर्स हमें दे रखा है सीक्वेंस में नहीं है, उसको हमें सबसे पहले असेंडिंग ऑर्डर में अगर बनाना है तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट आइटरेशन हम जो चलाएंगे वो हमारा होगा कंपेयर एंड स्वैप। स्वैप। तो हम दो नंबर को कंपेयर करेंगे। जैसे यहाँ पे क्या करेंगे, टू और फोर्टी फाइव को हमने कंपेयर किया आई जीरो पे, तो यहाँ पे क्या हो गया कि जो भी छोटा एलिमेंट होगा वो लेफ्ट में होना चाहिए, बड़ा एलिमेंट राइट में। अगर क्या होता कि 45 यहाँ होता, माइनस टू यहाँ पे होता, तो इनको हम आपस में क्या कर देते, स्वैप कर देते, माइनस टू यहाँ पे आ जाता, 45 यहाँ पे आ जाता। लेकिन ये ऑलरेडी पहले से ही क्या है, एक सीक्वेंस में है, तो इनको हम इनके साथ कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे। अगला स्टेप हमारा क्या होता है कि starting point from the first index, जो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट होगा वो फर्स्ट इंडेक्स से होगा। Compare the first and second element, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे फर्स्ट और सेकंड एलिमेंट को और उनमें स्वैप करेंगे और स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे। स्वैप ऑपरेशन किस बेस पे परफॉर्म कराया जाता है, जब नंबर्स आपस में छोटे बड़े हों तब। आ, तो if the first element is greater than, अगर पहला एलिमेंट क्या है, ग्रेटर देन है सेकंड एलिमेंट से, देन हम क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे। अभी हमने बताया कि अगर यहाँ पे 45 होता, जैसे अगर बात करें कुछ ऐसे ऐसे होता, इलेवन और नाइन को अगर हम कंपेयर करा रहे थे, तो यहाँ पे क्या है, इलेवन हमारा ग्रेटर है किससे, माइनस नाइन से, तो हम क्या करेंगे, इनमें स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म कर देंगे। नाइन पहले आएगा और माइनस नाइन पहले आएगा और इलेवन बाद में आएगा, ठीक है। तो आगे अगर हम बात करें, now compare the second and third elements, swap then if they are not in order, ठीक है, ये ऑर्डर में नहीं है तो इनको हम क्या कर देंगे, स्वैप कर देंगे। तो आगे जल्दी से हम देखते हैं इनके एग्जाम्पल के बारे में। तो उससे पहले हम देख ले कि the above process goes to until the last element. ऐसा हम तब तक करते हैं जब तक कि हम लास्ट एलिमेंट तक नहीं पहुंच जाते और सारा जो भी हमारा एरे है पूरी तरह से क्या हो जाता है, असेंडिंग ऑर्डर में एक सीक्वेंस में नहीं हो जाता, तब तक हम ऐसा करते हैं, सॉर्ट जब तक ना हो जाए। तो जल्दी से देखते हैं, सबसे पहला स्टेप जो हमारा स्टेप जीरो होगा, ठीक है। स्टेप जीरो में हम क्या करेंगे, सबसे पहले फर्स्ट आइटरेशन जो फर्स्ट इंडेक्स पे हम लगाएंगे वो क्या है कि सबसे पहले हम टू नंबर्स को कंपेयर करेंगे। पहले हमने क्या है, टू और फोर्टी फाइव को हमने कंपेयर किया, कंपेयर किया। अगर हमारा कंडीशन क्या था कि अगर जो फर्स्ट एलिमेंट है अगर वो ग्रेटर होगा तब तभी हम स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म करेंगे, अगर वो लोअर होगा तब हम स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म नहीं कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे को ये क्या है कि लोअर है ऑलरेडी, तो हम यहाँ पे स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म नहीं किए। अब हम I one पे आ गए। जब I one पे हम आए तो अब 45 और 0 में हमने क्या किया कि ऑपरेशन परफॉर्म कराया। अब यहाँ पे हमने जब चेक किया कि 45 और 0 में कंपेयर किया तो 45 हमारा बड़ा है, तो लेफ्ट वाला क्या है हमारे पास बड़ा है, तो हम क्या करेंगे स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म करा देंगे, ठीक है। इसको हम आगे देखेंगे। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, जब स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म कराए तो जीरो हमारा यहाँ पे आ जाएगा, 45 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब हम आई टू में ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे तो फिर 45 और 11 में हम क्या करेंगे, ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे, तो हम चेक करेंगे कि कौन सा बड़ा है। तो हमारा जो लेफ्ट वाला एलिमेंट हो क्या है, ग्रेटर है, ग्रेटर है तो क्या करेंगे हम स्वैप ऑपरेशन को परफॉर्म करा देंगे। 11 क्या हो जाएगा, 45 से पहले आ जाएगा, 45 क्या हो जाएगा, 11 के बाद आ जाएगा। तो आगे अगर हम फिर I three पे, इंडेक्स थ्री पे जब हम चेक करेंगे तो क्या हो जाएगा, फिर 45 और 9, 45 क्या हो गया था, स्वैप हो गया, तो स्वैप हो गया यहाँ पे आ गया। तो अब हम स्वैप कराएंगे 9 और 45 के बीच में, कंपेयर किया, फिर हमारा 9 क्या है कि 45 से छोटा है, तो हम क्या करेंगे स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म कर देंगे। तो ये हमारा जीरो स्टेप फाइनल हुआ। जीरो स्टेप में क्या हुआ कि हमारे पास जी माइनस टू, जीरो, इलेवन और माइनस नाइन और फोर्टी फाइव एलिमेंट फाइंड आउट हो गए। अब हम क्या करेंगे कि जो स्टेप वन होगा हम अब उसमें इसको सॉर्ट करेंगे। अब इसको सॉर्ट करने के लिए जो हमारा स्टेप वन है माइनस, अब हम फिर वही रूल्स परफॉर्म कराएंगे। सबसे पहले इंडेक्स जीरो पे क्या करेंगे, माइनस टू और जीरो को परफॉर्म कराएंगे। तो माइनस टू क्या होता है हमारा जीरो से छोटा होता है, तो एज it is रहेगा। फिर I one index one पे जब हम परफॉर्म कराएंगे तो क्या हो जाएगा कि हमारा जीरो और इलेवन के बीच में परफॉर्म कराएंगे तो जीरो हमारा क्या है छोटा है इलेवन से, तो ये भी एज it is रहने वाला है। फिर आई टू पे जब परफॉर्म कराएंगे तो आई टू पे परफॉर्म जब इलेवन और माइनस नाइन को नाइन को परफॉर्म कराएंगे तो माइनस नाइन क्या होता है हमारा इलेवन से क्या होता है कि छोटा होता है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि ऑपरेशन जो हमारा स्वैप वाला है ऑपरेशन को हम परफॉर्म करा देंगे। अब अगला ऑपरेशन हमने क्यों नहीं परफॉर्म कराया जो थर्ड इंडेक्स से फोर्थ वाला था, यानी यहां से यहां तक, ये ऑलरेडी सॉर्टेड हो गया। हमने यहां पे देखा कि ये ऑलरेडी सॉर्टेड हो गया तो इसमें हम इसको परफॉर्म नहीं कराएंगे। अब हमारा आगे आता है कि आ, स्टेप सेकंड, स्टेप सेकंड के बारे में बात करें तो अब जो हमारा बच के आया था यहाँ पे, ठीक है, अब ये minus two, zero, nine, eleven और फिफ्टी फाइव, तो इसको अब हम सॉर्ट करेंगे स्टेप टू में। अब स्टेप टू में हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हमें रूल्स वही फॉलो करना है। सबसे पहले फर्स्ट आइटरेशन हमने लगाया तो यहाँ पे क्या हो गया कि माइनस टू और यहाँ पे जीरो को हमने कंपेयर किया तो क्या है कि जीरो क्या होता है हमारा माइनस टू से बड़ा होता है, माइनस टू हमारा क्या होता है छोटा होता है, एज it is रहने वाला है। बाकी एलिमेंट इसी तरह रहेंगे। फिर I one में जब ऑपरेशन को परफॉर्म कराएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जीरो और माइनस नाइन को कंपेयर कराएंगे तो माइनस नाइन क्या होता है कि जीरो से छोटा होता है और जीरो हमारा नाइन माइनस नाइन से बड़ा होता है, तो इसमें स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा, यानी जीरो क्या है हमारा बाद में आ जाएगा, ठीक है, बाद में आएगा। अब बाकी एलिमेंट क्या है ऑलरेडी क्या हो गए हैं, ये सॉर्टेड हो गए, तो इनको हम छेड़छाड़ नहीं करेंगे इनके साथ। अब जो हमारे पास एरे बन के आया हो क्या minus two, minus nine, zero, eleven और फोर्टी फाइव, क्या ये सॉर्टेड है?
सॉर्टेड है? नहीं, सॉर्टेड नहीं है, क्योंकि माइनस टू माइनस नाइन से बड़ा होता है, यानी अभी एक स्टेप और परफॉर्म होगा। तो जो स्टेप थर्ड है, अब क्या करेंगे, माइनस टू और माइनस नाइन में ऑपरेशन चेक करेंगे। तो सबसे पहले क्या माइनस टू हमारा ग्रेटर देन है माइनस नाइन से, तब क्या करेंगे, इसमें स्वैप ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और जो फाइनल रिजल्ट हमारा आएगा वो फाइनल रिजल्ट हमारा कुछ इस तरह से आएगा। फाइनल रिजल्ट यानी माइनस नाइन माइनस टू और यहाँ पे जीरो हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा, फोर्टी फाइव। तो ये हमारा एक नंबर एक सीक्वेंस में हो गया, असेंडिंग ऑर्डर में हो गया। तो अब अगर इसमें हमें किसी चीज को फाइंड आउट करना होगा तो सबसे पहले हम इसमें आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं इस एरे में। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि bubble sort कैसे वर्क करता है और इसमें किस तरह से ऑपरेशन को परफॉर्म कराया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching the video. Thank you, bye bye guys.